हलो फ्रेंड्स वेलकम तो फिसिक्स विद अतुल सिंग चैनल आज हम देखते हैं टॉपिक जंक्शन फिल्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर शॉर्ट फ़र में उसे हम जे एफ इटी भी बोलते हैं जेफेटी बेसिकली दो टाइप के होते हैं एक एंड चैनल जेफेटी होता है और दूसरा पी चैनल जेफेटी होता है ठीक है एंड चैनल मतलब निगेटिव एलेक्ट्रॉंज उसमें जादा रहेंगे पी चैनल मतलब होल्स इसमें होल्स जादा रहेंगी ठीक है So, n channel का, जो, symbol है वो ऐसा है, यह gate है आपका यह drain है यह source है तो gate के अंदर के सरफ गया है, यह n channel symbol है और p Channel का symbol यह Gate है यह drain है यह source है तो यह gate emit towards है, ठीक है arrow इoni यह P Channel का symbol है ठीक है ए ंर जो हम jf t use करेंगे वह आपका n channel jf t रहेगा ठीक है तो आगे दिखते, यह आपका JFT है तो देखते हैं इसमें क्या होता है यह देखे यह आपका N KL JFT है मतलब इसमें आपके क्या ज़्यादा रहेंगे इसमें Electrons आपके ज़्यादा रहेंगे इसमें आपके Electrons जदा रहेंगे As computer to 알 holes तो देखे यह आपका एक substance है ठीक है इसमें N जो है N ये बहुत जाद है और P जो है P मैंने थोड़ा-थोड़ा ये side में और ये side में dopt किया हुआ है ठीक है अब ये N है ये पुरा N junction है ये पुरा N region है electron का region है और ये आपका holes का है तो P और N junction बनेगा तो पी और N junction जब बनता है तो उसके बीच में आपका क्या depletion region form होता है है तो दोनों side में ये क्या form हो गया आपके depletion region ठीक है अब basically ये जो आपका J FETA ये तीन तीन terminal में connected है ये आपका होता है gate ठीक है ये gate हो गया ये हो गया आपका drain ये नीची हो गया आपका source जो ये side में connected है gate उपर drain नीची आपका source और ये जो P है P ये दोनों साथ में connected है ठीक है किसको gate को ठीक है सो अभी देखते हैं अभी जो मैं वोल्टेज दूँगा gate और source के बीच में gate और source के बीच मेंगर जो मैं voltage दूँगा वो आपका VGS रहेगा सिर्फ gate को व्लटेज दूँगा वो आपका VGG रहेगा drain और source के बीचола जो voltage रहेगा वो रहेगा VDS सिर्फ जो drain को मैं voltage रहेगा वो रहेगा आपका BDD ठीक है यह voltage होगा आपका So basically यह आपका JFT क्या है JFT है आपका voltage control device है इसमें आपके दो PN junction है एक यह PN और एक यह PN junction तो इसमें basically दो depletion region रहेंगे हैं ना एक यह depletion region और एक यह depletion region और यह gate क्या करता है control the moment of electrons अब यह जो आपका drain है और यह source है यह basically source से आपका electron flow होगा जैसे मैं voltage लगाता हूँ इस पूरे JFT में तो source से आपका electron flow होता है तो gate basically क्या करेगा control the moment of electron ठीक है and JFT हमको पता है यह 3 terminal device है 3 terminal मतलब एक gate हो गया एक drain हो गया दूसरा तीसरा आपका source हो गया तो यह 3 terminal device हो गया सब आगे देखते हैं सब हम इसमें 3 cases देखते हैं ठीक है अब इसमें हम 3 cases देखेंगे सब 1st case देखते हैं जब आपका VGS 0 होगा और VDD 0 होगा VGS मतलब G और S के बीच का जो voltage रहेगा वो 0 रहेगा और यहाँ पर जो मैं volt दूँगा D में drain में वो 0 रहेगा तो क्या होता है depletion region are of equal thickness and it is symmetrically distributed इसका मतलब क्या कि यह जो आपका depletion region है P और N junction के बीच का वो वैसी रहेगा जैसा पहले था ठीक है क्योंकि इसमें मैंने voltage भी कोई supply नहीं दिया है है न सब 0 है तो ना तो इसमें electron flow होगा source से और ना ही drain से आपका current आएगा ठीक है और depletion region भी आपका वैसी का वैसी रहेगा अब second case अब हम देखते हैं second case इसमें आपका जो VGS है वो 0 रहेगा और VDD आपका positive supply रहेगा मतलब जो G जो gate है और source है इन दोने के बीच का voltage क्या रहेगा 0 ही रहेगा और यहाँ पर मैं जो voltage दूँँगा drain में वो आपका रहेगा positive ठीक है तो इसमें क्या होता है जैसे मैं यहाँ पर positive voltage supply देता हूँ सो Lawrence source से लेके drain की तरफ flow नहीं लगते है यहाँ से आपके Electrons flow होंगे Source से लेके drain की तरफ तो जैसे electron ऐसे flow होता है तो drain से लेके source में source की तरफ आपका क्या फ्रूअ होगा current, that is ID datas чис 131 में क् selfish की तरफ आपका current flow होगा ऐसे ठीक है इसके वज़ेसे आपका क्या होता है there is a voltage drop from D to S अब देखिए यह आपका current flow होगा इस current flow ने के वज़े से आपका energy loss हो रहा है voltage voltage loss हो रहा है तो voltage drop होगा तो जैसे voltage drop होगा तो यहां पर actually voltage यहां पर इस part में voltage ज्यादा drop होगा and इस part में voltage कम drop होगा ठीक है इसके वाइसे क्या होता है कि gate become negative and there is a reverse bias near P channel ठीक है तो यह negative हो जाएगा और यह P है positive है तो negative आप connect करते हो अगर P region में तो वह हो जाता है reverse bias हो जाता है है ना इसके वाइसे क्या होगा जो इसके वाइसे आगे क्या होगा देखते हैं the depletion region will be asymmetrically distributed across P region इसका मतलब कि आप आपकर क्या voltage ज्याइदा drop हुआता यहापे कमगा तो इसके वाइसे यहाँ जो depletion region होगा यहाँ pada maximum होगा और यहाँ पे minimum होगा यहाँ भी आपका deception maximum होगा और यहाँ पे minimum होगा ठीक है यहाँ आपका depletion region है, so इसके वाइसे depletion region आपका क्या होता है change हो जाते है, अगर आप ये condition देते हैं तो, ठीक है, so अब हम third case देखते हैं, third case में क्या होगा, जो आपका VGS रहेगा, वो negative रहेगा, और VDD आपका positive source ही रहेगा, ठीक है, मतब G और S के बीच का जो volt रहेगा, वो मैं negative देता हूँ, और यहाँ पर जो volt मैं देता हूँ, वो positive so इसमें basically क्या होता है, कि ये negative है, है ना, gate आपका negative है, और आपका electron so ये negative है and ये positive है, तो यहाँ पर reverse बायस हो गया, है ना, reverse बायस हो गया, तो इसकी वासे जो depletion region है, ये दोनो, क्योंकि ये दोनो connected है, ना, तो इसके साथ baby होगा, तो depletion region है, कुछ ऐसा form हो जाएगा, पूरा मतलब depletion region cover, पूरा जो है, वो cover हो जाएगा, ठीक है, ये पूरा flow from source to drain, so therefore, जो आपका यहाँ पर current flow हो रहा था, ID, वो क्या हो जाएगा, यहाँ पर, 0, है ना, so, ये जो भी आपका volt रहेगा, VGS, जो भी आप negative, कोई भी volt लेता हो, negative volt लेता हो, तो उसको हम लोग बोलेंगे, VP, that is, pinch of voltage, so, इस pinch of voltage पर क्या होता है, जो आपका current होता है, from drain to source, वो हो जाता है आपका 0, ठीक है, friends, वीडियो आपको कैसे लगी, अगर अच्छी लगी, तो लाइक कीजिए, अगर नहीं लगी, तो आप comment में बताईए, क्यों नहीं अच्छी लगी, and आगे आपको फिजिक से रिलिटेड वीडियो देखने के लिए, आप चैनल को subscribe जरूर करें, so thank you for watching the video,